अगर आप ayodhya आने का प्लान कर रहे हैं तो यह खबर आपके लिए सबसे महत्वपूर्ण है। दरअसल ayodhya में प्रभु राम अपने भव्य महल में 500 वर्ष के बाद विराजमान हो गए हैं। लाखों की संख्या में राम भक्त इन दिनों ayodhya में मौजूद हैं। यातायात के संसाधनों में रुकावट के बाद भी लोगों का आना लगातार जारी है। रघुनंदन राम के दर्शन के लिए लोगों में गजब सी तड़प देखने को मिल रही है। शायद यही वजह है कि हजारों की संख्या में लोग पैदल जत्थे में भगवान राम के दर्शन को निकल चुके हैं। बस्ती, गोंडा, बाराबंकी, बहराइच, गोरखपुर और सीतापुर से लोगों के पैदल आने की भी सूचना मिल रही है। सूचना विभाग के आंकड़ों की माने तो आज सुबह से अब तक 3 लाख से ज्यादा लोग दर्शन कर चुके हैं और लोग अभी भी लाइनों में लगे हैं। ऐसे में अगर आप धर्मनगरी ayodhya आना चाह रहे हैं तो थोड़ा रुक कर आइए, क्योंकि यहाँ होटल, धर्मशाला, होम स्टे और लॉज पूरी तरह खचाखच भरे हुए हैं। आने वाले कई दिनों में यहाँ तक एडवांस की बुकिंग भी हो चुकी है। ऐसे में अगर आप परिवार के साथ दर्शन करने का मन बना रहे हैं तो थोड़ी दिक्कतों का सामना जरूर करना पड़ेगा। दरअसल 500 वर्ष के संघर्ष के बाद प्रभु राम अपने बाल स्वरूप में भव्य महल में दिव्य दर्शन राम भक्तों को दे रहे हैं। सुबह से राम भक्त का जत्था 3 लाख से ज्यादा लोगों ने रामलला के दर्शन पूजन भी किए हैं। सूचना विभाग के आंकड़े के अनुसार 3 बजे तक 3 लाख से ज्यादा लोगों ने भगवान राम के दर्शन कर दिए हैं। तो वहीं होटल व्यवसायियों की माने तो आगामी 3-4 दिन के लिए एडवांस बुकिंग ayodhya में हो गई है।